ऑलराइट, सो KTM ने फाइनली जो टेस्ट म्यूल्स हैं उनको हटा करके जो असली प्रोडक्शन बाइक है ऑलमोस्ट उसको रिवील कर दिया है KTM RC 390 2022 model. And rok Bogorus जो KTM के स्टंट राइडर हैं उन्होंने ही इसका जो रिवील है वो किया है। एंड ये जानकर काफ़ी खुशी हुई कि उनको ये करने का मौका मिला। एनीवेज बात करते हैं बाइक के ऊपर। सो, वैसे मैं ऐसी वीडियोस बनाता नहीं हूँ बट इसलिए ना मैं थोड़ा मतलब कंफर्टेबल फील नहीं कर पा रहा हूँ बट स्टिल ये बाइक ही ऐसी लॉन्च करी गई है कि इसके ऊपर काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज भी हैं और मतलब ये एक ऐसा मिक्स बैग है जिसके बारे में बात करने से मैं खुद को रोक नहीं पाया। So hey guys, welcome back to the channel, my name is Jeet और बस ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना सीधा जो अपना टॉपिक है उसके ऊपर डाइव इन करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डिज़ाइन से। पहला पॉइंट डिज़ाइन ही होने वाला है because सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सी में वही चीज़ आ रखी है। सो, ये KTM की जो रेसिंग बाइक्स हैं, जो रेसिंग के लिए KTM जो डिज़ाइन काम में लेता है उससे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड है एंड उसकी वजह से इसको एरोडायनेमिक बनाने के चक्कर में और कुछ और चीज़ें भी इन्होंने इंप्रूव करी हैं। सो दे डिच द डिज़ाइन. जो पुराने वाला आइकॉनिक look था वो अब नहीं है। वैसे थोड़ा जब दूर से बाइक आती हुई दिखती है, एलईडी हेडलाइट्स उसकी ऑन रहती हैं ऊपर वाली दो, तब थोड़ा सा आरसी वाला जो प्रोजेक्टर्स का जो look है वो ज़रूर आता है, बट वो जो डिज़ाइन है वो ये बिल्कुल भी नहीं है। पूरी बाइक है वो डिज़ाइन के मामले में कंप्लीटली चेंज्ड है, जो कि एक अच्छी चीज़ भी है कि एक नई डायरेक्शन में बढ़ा जा रहा है। बट अपनी प्रॉब्लम वही है कि अपने को एक डिज़ाइन पसंद आ जाता है, फिर दूसरा डिज़ाइन है उसको डाइजेस्ट करने में काफ़ी टाइम लगता है। जैसे क्रेटा के साथ हुआ था, अभी 10 महीने का वेटिंग पीरियड है उस पर, और जब वो लॉन्च हुई थी तो लोगों को नफरत थी उस डिज़ाइन से। तो ये हो जाएगा, या तो अपन यूज टू हो जाएंगे या फिर लव it और हेट it वाला डिज़ाइन बन जाएगा। तो जिनको पसंद होगी वो ले लेंगे, जिनको नहीं होगी वो मेरे जैसे पुरानी बाइक्स उठा लेंगे, और वैसे भी उनकी प्राइसिंग में भी काफ़ी डिफरेंस आने वाला है। अभी सेकंड चीज़ जो कि सबसे ज़्यादा प्यारी है इस बाइक की, वो है इसके अंदर जो टेक्नोलॉजीज, जो एडवांसमेंट, जो इम्प्रूवमेंट्स करे गए हैं वो। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मेरे को सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगी एक राइडर के पर्सपेक्टिव से, वो है इसकी एडजस्टेबल suspension. इसकी फ्रंट suspension फुल्ली एडजस्टेबल है, रियर suspension फुल्ली एडजस्टेबल है, which is a really good thing. इस बजट में अपाची आर आर थ्री टेन है, उसमें ऑलरेडी एडजस्टेबल suspension आ रही है, सो इसलिए KTM को वैसे भी गेम अगर अप करना था तो ये चीज़ देनी थी। उसके अलावा बाई डायरेक्शनल क्विक शिफ्टर दे दिया है, मीन्स आप गियर अप शिफ्ट और डाउन शिफ्ट दोनों बिना क्लच के कर सकते हैं। So that is also a good thing. वैसे वो काम कितना अच्छे से करता है वो तो जब रियल वर्ल्ड में बाइक चला के देखेंगे तभी पता चलेगा। इसके अलावा टी एफ टी स्क्रीन, खैर वो तो पूरा का पूरा इन्होंने 390 वाला सेटअप लगा दिया है, बट स्टिल ये एक ऐसी चीज़ है जो कि आरसी के अंदर मिसिंग थी, तो which is a good thing. उसके अलावा इसमें जो वेट सेविंग्स हैं वो भी करी गई हैं, मींस जो इसकी चैसी है वो भी अब स्प्लिट में आएगी। मींस पहले वाली जो चैसी थी वो एक सिंगल यूनिट थी और अभी इसमें जो है 390 में चैसी आती है वैसी है, मतलब बोल्ट ऑन सब फ्रेम है। तो वो भी एक अच्छी चीज़ है, एक्सीडेंट वगैरह में भी हेल्प होगी उससे। मतलब आपको बाइक का अगर कुछ भी रिप्लेस कराना है तो पीछे का पार्ट डैमेज है तो सिर्फ वो करवा सकते हो, आगे का डैमेज है तो वो करवा सकते हो। और इसके जो व्हील्स हैं, जो ब्रेक्स हैं, उनकी भी डिज़ाइन चेंज करी गई है, तो उसमें भी वेट रिडक्शन काफ़ी हुआ है। सो ओवरऑल बाइक है वो 4.6 किलो के समथिंग लाइट हुई है if I am not wrong. And उसकी वजह से जो बाइक की ओवरऑल परफॉर्मेंस है उसमें भी पुरानी वाली आरसी जो B S six R C है उसके कंपैरिजन में कुछ इंप्रूवमेंट्स हमें देखने को मिलने चाहिए। वैसे B S three R C के कंपैरिजन में इंप्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगे या नहीं वो तो थोड़ा डाउटफुल है, because B S three R C में जो रा पावर थी वो I don't think कि नई वाली आर सी उसको मैच कर पाएगी, because वो तो एक लिटरली बीस्ट थी एंड ये थोड़ी मेच्योर है। सो, उसके अलावा इसकी जो ओवरऑल डिज़ाइन है उसकी वजह से इसकी एरोडाइनमिक्स है उसमें भी इंप्रूवमेंट आया है, जिसकी वजह से ओवरऑल 11 किलोमीटर्स के समथिंग इसकी जो टॉप स्पीड है उसमें भी इम्प्रूवमेंट हुआ है, ऐसा बताया जा रहा है। एंड उसके अलावा इसका जो एयरबॉक्स है उसकी साइज़ चेंज करी गई है, जिसकी वजह से जो इंजन है वो ब्रीथ और ज़्यादा इजीली कर पाएगा। ईसीयू की मैपिंग है वो फिर से करी गई है, जिसकी वजह से थोड़ा सा जो टॉर्क आउटपुट है वो इम्प्रूव हुआ है। एंड उसके अलावा साथ ही साथ इसके अंदर ओवरऑल जो एबीएस की यूनिट है उसके अंदर भी जैसे कि ट्रैक्शन कंट्रोल हो गया एक, और उसके अलावा कॉर्नरिंग एबीएस है वो भी इसके अंदर ऐड करा गया है, जो कि एक काफ़ी अच्छा सेफ्टी नेट है। एंड ट्रैक्शन कंट्रोल है वो भी इस तरीके से काम करता है कि जब आप लीन कर रहे हैं या फिर बाइक ऐसा फील करती है, जो सिस्टम है वो ऐसा फील करता है कि बाइक का जो रियर टायर है उसको उतना ज़्यादा ट्रैक्शन नहीं मिल रहा है जितनी अपन उसको पावर दे रहे हैं, तो वो थोड़ा सा लीनियर वे में जो बाइक की पावर है उसको कट कर देगा, जिसकी वजह से जो राइडर है वो पूरी बाइक है उसकी जो डायनामिक्स है उनको यूटिलाइज कर पाएगा और क्रैश भी नहीं होगा। वेल ऑन पेपर तो ये ऐसे ही साउंड कर रहा है। एंड उसके अलावा इसका जो आगे वाला एक्सेल है उसको भी होलो करा गया है, मींस उसके अंदर का जो पार्ट है उसको खोखला कर दिया गया है, जिसकी वजह से उसमें भी वेट रिडक्शन हुआ है, जिसकी वजह से जो बाइक है वो ओवरऑल लाइट है। तो बेसिकली बात यह है कि ज़्यादातर चीज़ें जो लाइट करी गई हैं जैसे कि रिम्स हो गई एंड जो ब्रेक्स हो गए वो रोटेशनल मास है, मींस वो एक ऐसा वेट है जो कि घूमता है। तो अगर आप रोटेशनल मास कम कर रहे हैं that means कि बाइक की जो फ्लिकेबिलिटी है, मनूवरेबिलिटी है वो भी काफ़ी इंप्रूव होनी चाहिए। और ओवरऑल अगर हम लुक्स को साइड में रख दें तो ये जो आरसी है ये पुराने वाली आरसी से हर तरीके से बेहतर है, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ लगी मुझे। और रही बात डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन एक ऐसी चीज़ है जो कि ओवर द टाइम लोगों को पसंद आने लग जाता है। वेल, मैंने तो ऐसा ही देखा है। एंड उसके अलावा जो रिलायबिलिटी वाला पर्सपेक्टिव है उसके ऊपर बात करें तो इन्होंने जो KTM का ऑफिशियल पेज है उसके अकॉर्डिंग जो इसका सिलेंडर हेड है उसमें इन्होंने अल्ट्रा हार्ड कार्बन कोटिंग ऐसे कुछ करके कोटिंग यूज़ करी है, जिसकी वजह से जो फ्रिक्शन है या फिर जो वेयर एंड टेयर है वो तो एटलीस्ट कम होना ही चाहिए। तो वो रिलायबिलिटी के अंदर कुछ ना कुछ ऐड ही कर रहा है, कुछ सब्ट्रैक्ट नहीं कर रहा है। साथ ही साथ ये जो नया इंजन है इसके अंदर cooling भी इंप्रूव करी गई है, तो इंजन ज़्यादा कूल रहेगा, तो ऑब्वियस सी बात है रिलायबिलिटी में वैसे ही इंप्रूवमेंट आ जाएगा। एंड उसके साथ ही साथ प्रैक्टिकलिटी में भी काफ़ी सारे changes आए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसकी जो फ्यूल टैंक है वो नौ साढ़े नौ लीटर से 13.7 लीटर्स की कर दी गई है, which is a big thing because हम लोग पर्सनली काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हैं इस चीज़ की वजह से। 200 किलोमीटर्स हार्डली पुराने वाली rc 390 है वो रेंज देती थी, उसके बाद फिर से फ्यूल अप करो तो जो रेंज है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिलना चाहिए। उसके अलावा इनकी जो वेबसाइट है उसके अकॉर्डिंग तो थोड़ा बहुत फ्यूल एफिशिएंसी पे भी असर पड़ा है थैंक्स टू द मैपिंग, बाकी वो तो देखने पर ही पता चलेगा रियल वर्ल्ड में टेस्ट करने के बाद ही। एंड उसके अलावा ओवरऑल जो इसका स्टेयरिंग है उसमें भी थोड़े बहुत changes करे गए हैं। उसको आप 10 मिलीमीटर के समथिंग उसकी जो हाइट है वो आप इंक्रीज़ कर सकते हो, साथ ही साथ उसकी जो रीच है वो भी आप एडजस्ट कर सकते हो। मीन्स आप अगर क्लोज चाहते हो हैंडल बार को तो आप क्लोज कर सकते हो, अगर आप वाइड चाहते हो तो आप उसको वाइड कर सकते हो। That is also a good thing. साथ ही साथ इन्होंने जो नी वाला जो सेक्शन आता है, मतलब जब राइडर बाइक के ऊपर बैठता है तो उसके जो थाइज हैं, जो नीज हैं, उस एरिया को भी इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि कंफर्ट और साथ ही साथ जो मनूवरेबिलिटी है, जब आप कॉर्नरिंग करते हैं तब आपको सीट के अंदर थोड़ा मूव अराउंड करने के लिए स्पेस चाहिए, तो उसके हिसाब से भी उसको डिज़ाइन किया गया है। सीट का मटेरियल चेंज करा गया है, उसकी जो ग्रिप है वो थोड़ी इंप्रूव करी गई है। और पिलियन सीट, वेल वो मेरे को एक गलत चीज़ लगी बिकॉज पुराने वाली आरसी में जो पीछे वाली सीट है वो काउल की तरह दिखती है, बट नए वाली आरसी में जो पीछे वाली सीट है वो साफ-साफ दिख रही है कि अलग से लगाई गई है। तो कंफर्ट तो पता नहीं उसमें इंप्रूव हुआ है या नहीं, बट वो डिज़ाइन ज़रूर मेरे को थोड़ा पर्सनली ऐसे लगा कि पुराने वाला ज़्यादा बेटर था। बट अगेन डिज़ाइन पर आ गए हम घूम फिर करके। ऑन पेपर तो जो भी इंप्रूवमेंट्स KTM ने करे हैं और इंप्रूवमेंट्स के हिसाब से जितना मैं KTM को जानता हूँ, मीन्स पुराने वाली ड्यूक और नए वाली ड्यूक में जो changes आए थे, बी एस थ्री और बी एस फोर की बात कर रहा हूँ मैं, और उनको जब टेस्ट किया था तो चलो ठीक है, आर एन डी तो ये कस्टमर पर ही करते हैं, बट स्टिल अगर कोई कंपनी एज ए ब्रांड कुछ नया इन्वेंशन लेकर के आ रही है या नई नई टेक्नोलॉजीज लेकर के आ रही है तो वो एक कहीं ना कहीं अपने लिए ही फ़ायदे की चीज़ है, बिकॉज फिर कंपटीशन है वो भी तो हीटअप होगा। सो आई डोंट नो कि ये वीडियो कैसा परफॉर्म करेगा, आप लोगों को ये कैसा लगा है। बस मेरे को लगा कि मुझे बात करनी है, मैंने ना ही कोई स्क्रिप्ट बनाई है, ना ही मैंने कोई लेआउट डिसाइड किया था, मेरे को जस्ट डिस्कस करना था। मेरे जो, मेरे को जो बोलना सही लगा मैंने वो बोला है। मैंने ऑर्गेनाइज भी नहीं करी है इस वीडियो में चीज़ों को, बिकॉज मुझे बस एक वन टू वन कन्वर्सेशन करना था। बताइए कमेंट्स में कि आपको इस टाइप की वीडियोस के बारे में क्या ख्याल है, बनाएं या नहीं बनाएं। एंड उसी के साथ बस इस वीडियो में इतना ही था गाइस, फिर मिलेंगे कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।